नमस्कार, एक बार पुनः स्वागत और अभिनंदन आपके अपने चैनल Srijan Navachar में। मैं अर्चना शुक्ला एक श्रृंखला आपके समक्ष लेकर चल रही हूँ, पठन अभ्यास कार्य। इसके पहले हमने पठन अभ्यास कार्य एक एवं दो को देखा, आज हम उसकी पुनरावृत्ति करेंगे। पठन अभ्यास कार्य में हमने ओ की मात्रा की बात की और पठन अभ्यास कार्य दो में हमने आ मात्रा की बात की। आज हम यहाँ कुछ मिला जुला शब्द पढ़ने का प्रयास करेंगे। आपका तरीका वही गिनती विधि होनी चाहिए और आपको अ और आ में अंतर करना चाहिए। और इस वीडियो से जुड़ने से पहले आपको अभ्यास एक और अभ्यास दो से ज़रूर जुड़ना चाहिए। तो चलिए पहला शब्द हम यहाँ लिखते हैं और पढ़ने की कोशिश करते हैं। अब देखिए पहला अक्षर क्या है, क और ल। ध्यान क्या रखना है कि क में मुँह बंद है और ल में मुँह बंद है। अब क को ल की तरफ पढ़ेंगे और हमने पढ़ा क ल कल। फिर च और ल, बिल्कुल आपको मुंह नहीं खोलना। अगर आपने चा कह दिया, मैंने बताया था इसके पहले वाले वीडियो में कि जब हम आ की मात्रा की बात करते हैं, एक खड़ी रेखा की बात करते हैं, तो हमारे होठ ऊपर की तरफ जाते हैं, लेकिन यहाँ च और ल किसी में भी आ की मात्रा नहीं लगी है, केवल अ हमें सुनाई पड़ रहा है। तो च ल चल। फिर तीसरा शब्द कर कर, स च सच, और सा से च की तरफ पढ़ेंगे, बिल्कुल जो नए तरीके से सीख रहे हैं कि इस शब्द को पढ़ें कैसे। तो स को च की तरफ जाएंगे, दो तीन बार पढ़ेंगे स च स च सच, फिर तेजी से पढ़ेंगे स र सर। फिर यहाँ देखिए तीन अक्षर वाला शब्द, बस इसमें ध्यान रखना है कि च छोड़ना नहीं है, एक लाइन से हम चलेंगे। पहले पढ़ेंगे च ह क, फिर च से शुरू करेंगे च ह क चहक, फिर आप पढ़ लेंगे। फिर प ह ल, सेम वही तरीका चहक वाला, प ह ल, प भी जानते हैं आप, ह भी जानते हैं और ल भी जानते हैं, सिर्फ आपको पढ़ना सीखना है। तो प ह ल पहल, गरम गरम, पलक पलक पलक। अब यहाँ देखिए आ की मात्रा शुरू हो जाएगी और जहाँ आ की मात्रा शुरू होगी आपको तेज़ी से पढ़ना है, आपको समय ज़्यादा लेना है और आपका होठ ऊपर जाएगा, मुंह खोल कर पढ़ना है। और जहाँ पर ओ की मात्रा है वहाँ आपको मुंह बंद करके पढ़ना है। सारे शब्द का उच्चारण आप बहुत अच्छे तरीके से कर लेंगे।
गा, ज, र। बोल कर देखिए। गाजर गाजर। जान कार जान कार। अब चार अक्षर वाला शब्द है, तोड़कर पढ़िए आप। पहले जान पढ़ लीजिए, फिर कार पढ़ लीजिए, फिर जोड़ने का प्रयास करिए। जान कार जान कार। अनाज, यहाँ आ की मात्रा बीच में लगा है। सबसे बड़ी पहचान है कि ये खड़ी रेखा यानी एक डंडा किसी भी अक्षर के सामने आपको दिखाई पड़ेगा और जहाँ वो दिखाई पड़े वहाँ आपका मुंह खुलना है। बस यही ध्यान रखना है। जैसे अ में डंडा नहीं है तो इसको हम पढ़ेंगे अ, ना में है तो ना और ज, अ ना ज। इसी तरीके से पढ़ते रहेंगे, अभ्यास करते रहेंगे तो पढ़ना आ जाएगा। फिर ताला, दोनों में आपको आ का डंडा दिख रहा है, ताला। बा बा, बाबा। पा पा, पापा। अब तीन अक्षर वाले शब्द देखिए जिसमें आ की मात्रा लगा है। नाचना, ध्यान क्या रखना है, देखिए ना में मुंह खुला, च में बंद हुआ और ना में वापस से खुला, और पढ़ना है सीधे से, यानी हम नाचना जब पढ़ेंगे तो आपको क्या करना है, सीधे से पढ़ना है नाचना। सा मा न, सामान। अगर कहीं भी आपने इसमें मुंह बंद कर लिया जहाँ पे आकर डंडा है तो वो शब्द गलत हो जाएगा। पढ़कर देखिए। अगर आपने समन कर दिया, आ का, आ की मात्रा आपने स में म में हटा दिया तो ये गलत हो जाएगा। तो सामान। आगे शब्द, अब इसमें लिखा है सामना, यानी अ का डंडा म से हट गया और सारे अक्षर वही हैं लेकिन शब्द का अर्थ बदल गया। सामान और सामना, सामना। अखबार, अखबार, अखबार। ध्यान रखना है अ से र की तरफ बढ़ेंगे हम, अखबार, तीन चार बार पढ़ेंगे तो उस शब्द का उच्चारण कर लेंगे, फिर आगे हमें कोई समस्या नहीं आएगी। मतलब, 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 मतलब। धीरे धीरे दो तीन बार पढ़ेंगे, फिर तेज़ी से जब पढ़ेंगे तो शब्द समझ में आएगा। सारे शब्द सार्थक होते हैं, फिर जब अर्थ आपको समझ में आने लगेगा तो वैसे भी गलती नहीं होती है। अगला शब्द आजमाना, आज माना। बड़ा शब्द है, तोड़कर पढ़िए, पहले आज पढ़ लीजिए, फिर माना पढ़ लीजिए, फिर आप जब विच्छेद करके वापस संधि करिए तो पढ़ेंगे आज माना। पाठशाला, पाठशाला। अब दो सार्थक शब्द हैं, पाठ और शाला। अब यहाँ देखिए, जोड़िए, पाठशाला। पकवान, पकवान, पकवान।
झपटना, झपटना। धीरे धीरे पढ़िए और तरीका वही अपनाइए। अगर आपको इमला लिखना है तो इमला में देखिए झ प ट ना चार अक्षर हैं। पहले चार अक्षर तो आपको लिखना ही है, वही जिसको लिखते जाइए, उसकी उंगली नीचे करते जाइए और वापस से वहीं से पढ़िए। जैसे झ लिख लिया, उंगली नीचे, प लिख लिया, उंगली नीचे, टो लिख लिया, उंगली नीचे और नो लिख लिया तो उंगली नीचे। लेकिन हर बार आप झ से शुरू करेंगे, झ प ट ना। इसमें आपकी तारतम्यता बनी रहेगी और आप गलत नहीं करेंगे। अगला शब्द शरबत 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 शरबत। थरमस थर्मस। अवतार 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 अवतार। राहत राहत। ऐसे कोई भी पुस्तक लीजिए, उसमें कोई भी कहानी या कविता पढ़िए और अ और आ की मात्रा पर गोला लगाइए। उसका पढ़ने का जब आप बार बार अभ्यास करेंगे, उसको बार बार आप पढ़ेंगे तो आपको अ और अ में फ़र्क समझ में आ जाएगा। और ये मात्रा अगर आपको समझ में आ गई तो सारी मात्राएँ बहुत आसानी से आपको आ जाएगा। तो तीसरे पठन अभ्यास कार्य के साथ मैं बहुत जल्द उपस्थित होती हूँ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।